हार्तिक पांडिया को मिली धमकी रोहित सर्मा के फैंस ने कहा रेष्ट इनपीश हार्तिक पांडिया नमस्ते मेरा नाम है कुन्नन कुमार और आप देख रहे हैं KKN Live देखिए जब से MI की Precision Press Conference हुई है जहां पे हार्तिक पांडिया और Mark Boucher आये थे तब से लेकर अब तक मुद्दा बहुत गर्मा गया है और रोहित वर्सेस हार्तिक ये लराई एक अलग ही मोर लेती जा रही है जो कि दिखने में अब बहुत खराब लग रही है क्योंकि रोहित फैंस वर्सेस हार्तिक फैंस अब ये नई लराई शुरू हो चुकी है लेकिन अगर बात करें वहाँ पे हार्तिक पांडिया को किस कदर किटिसाइज किया जा रहा है आपको बता देते हैं कि ट्विटर पर इस बग ट्रेंट कर रहा है आर आई पी हार्तिक पांडिया मतलब रेस्ट इन पीस हार्तिक पांडिया और कौन कर रहा है यह देखने में तो यही लग रहा है कि रोहित सर्मा के फैंस कर रहे हैं देखिए एक हद तक चीजे तो ठीक लगती है लेकिन जब इस तरह चीजे चली आती है जहां पर कुछ ऐसा बोला जाता है तो चीजे कहीं न कहीं खड़ाब हो जाती है अब रोहित के कई सारे फैन हैं जो कि रोहित को लेके काफी सपोर्टीव ट्विट्स कर रहे हैं वह यह चीज लिख रहे हैं कि भाई रोहित सर्मा की जो एंट्री हो गई है उसके बाद जो यह सब छपड़ी बगएरा बोलना या फिर R.I.P. पांडिया का ट्रेन चलाना आपको बता दे कि नंबर वन पे ट्रेन कर रहा है वाई दबे यह देखिए आपकी स्क्रीन पे तस्वीर भी दिख रही होगी जहां पे मुंबई इंडियन्स की जर्सी है और उसे जलाया जा रहा है जिस पर छपड़ी लिखा हुआ है और यह अभी नहीं हो रहा हारतिक पांडिया को तब से क्रिटिसाइज किया जा रहा है जब से उन्हें टीम का कप्तान बनाया गया है एंडि बेन अगर बात करे जब से उन्हें टीम में लाया गया है क्योंकि रोहिज सर्मा को वहाँ पर कप्तानी से हटाया गया और रोहिज सर्मा के साथ बहुत सारे इमोशन जुए हुए क्योंकि भारतिय किरिकेटर के वह इतने बड़े सितारे हैं लेकिन मेन बात यह हो गई कि जब प्रेस कॉंफरेंस में हार्तिक पांडे आये तब अपनी कप्तानी को लेकर उन्होंने कोई भी जबाब नहीं दिया अवॉइड ही किया बलकि और वहाँ पे कोश्चन भी स्कीप कर दिया था एंड तब से लेकर अब तक कहीं न कहीं रोहिर फैंस को बहुत ज़ादा गुस्सा आ रहा है कि हार्तिक पांडे इस चीज को लेकर जवाब क्यों नहीं दे रहा है वो जवाब जानना चाहते हैं लेकिन एक बात जो कि बहुत गलत लग रही है हार्तिक पांडिया को सब के सब यहां पर बिलन बना रहे है हार्तिक पांडिया मुझे समझ नहीं आ रहा है कि यहां पर बिलन कैसे हुई क्योंकि एक बात आप समझें कि भाई हार्तिक पांडिया को एक जगह से अगर बेटर ओफर मिला अगर मुंबई इंडियन्स की फ्रेंचाइजी ने उन्हें कप्तानी ओफर की और साथी में ब्रान एंड्रोस्मेंट डील ज़्यादा दी एंड पैसा भी ज़्यादा दिया तो उसमें दिक्कत क्या थी कि भाई हार्तिक पांडे उस तरफ चले गए अगर किर्केट नहीं तो कोई और फिल्ड होती तो हम भी यही करते लेकिन हार्तिक पांडे को यहाँ पर क्रिटिसाइज किया जा रहा है क्यों क्योंकि भाई उहाँ पर रोहित सरमा के साथ बुरा हुआ जो कि कहीं न कहीं गलत है यहाँ चीज किसी को भी नहीं करनी चाहिए एक खिलारी को इस कदर क्रिटिसाज नहीं करना चाहिए सभी को पता होना चाहिए कि इस खिलारी ने हमारे लिए क्या क्या किया है हार्तिक पांडिया हलाकि इंजिरी परोन है लेकिन जब जब बड़े मैच में खेले "'Hartie की परफॉमेंस आई है तो उनकी उन performance को हमें भूलना नहीं चाहिए सिर्फ इस कारण से उन्हें लगातार यह सब बोलना R.I.P. पांडया या बहुत गिरी हुई हरकत है जो कि किसी को भी नहीं करनी चाहिए इससे पहले भी आपको याद होगा कि हार्तिक पांडय नहीं बलकि एक बार जब ट्विटर पर ये भी ट्रेंड कर रहा था कि सेम ओन मुंबई इंडियन हाला कि एमा यहां पर बिलन बन सकती लेकिन हार्तिक पांडया का बिलन बनना कोई point of view नहीं है सेंसलेस बाते हैं कुछ तस्बीर भी सामने आई थी जहां पर एक वीडियो में हार्तिक पांडया और रोहिच सर्मा साथ भी दिख रहे थे फैन वेट कर रहे थे कि रोहिच सर्मा और हार्तिक पांडया साथ कब दिखेंगे हाला कि एक बार दिखे भी थे पर मजा तब आएगा जब फिल्ड पर यहां दोनों साथ उतरेंगे एंड वहाँ पर देखने वाली बात होगी कि क्या वहाँ पर दोनों के बीच में एक रिप्ट होगा या फिर वहाँ पर दोनों के दोनों साथ होके खेलेंगे हाला कि हार्तिक पांडे ने चीज कह दिये कि रोहिष सर्मा की बैकिंग हमेशा रहेगी जब वो फिल पर उतरेंगे क्योंकि रोहिष सर्मा एक एक्सप्रियेंसेज कपतान है जिनकी जरूरत परेगी हार्तिक पांडिया को हार्तिक पांडिया accept कर रहे हैं कि कुछ experiences खिलारी हैं जिनकी backing उन्हें चाहिए हाला कि अभी तो रोहित सर्मा के अगेंस्ट को कुछ बोल भी नहीं सकते हैं जो भी होगा internal लडाया हैं बाहर आप दुनिया को दिखा नहीं सकते लेकिन असली खबर तो Mumbai Indians के franchisee और dressing room में चल नहीं होगी लेकिन इस पूरे मुद्दे पे आपका क्या point of view है क्या इस तरह से R.I.P. पांडिया ट्रेंड करना रोहित फैंस के लिए सही है या नहीं comment section में ज़रू बताईएगा लेकिन अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही जै हिन जै भारत धन्यवाद